अब वेडी गूड मॉर्निंग तु एवरीवन जैसा कि पिछले क्लास में ब्रीटाउल साइकल के इफिचेंशी में हीट एडिक्षान कैसे लिखते हैं हीट रिजेक्षान कैसे लिखते हैं पीवी डाइगराम टीएस डाइगराम को अच्छे सा समझेते हैं दूनों को कनेक्ट करकर अच्छ दा समझेते के पीवी डाइगराम में पीवी डाइगराम से दी एस डाइगराम को कैसे प्लॉड करेंगे इनट्र तॉपिक कब कॉंस्टें होगा हीट ऐडिशन कॉंस्टेंट प्रीक्षएप पी हो रहा है और expansion process आपका isentropic हो रहा है, compression process isentropic हो रहा है और इसके efficiency को भी हम लोग ट्रियाइब किये था I think आप लोग वीडियो को काफी अच्छे से देखे होगे breakdown cycle के efficiency को और हर point को clearly understand की होगे तो आज की session में हम लोग परहेंगे conceptual, numerical and competitive exam में जो कुछ question आई based on breakdown cycle के move on करते हैं बहुत सारा objective type का question इसमें form होगा, इसमें बहुत सारे concept का use होगा चलिए इसको बहुत अच्छे से understand करते हैं, बहुत अच्छे से इसको समझते हैं सबसे पहले question को परते हैं बोल रहा है, in a breakdown cycle based on power plant the air at inlet, inlet का air का condition दियाओ 27 degree centigrade and 0.1 MPa pressure दियाओ है फिर उसके बाद दियाओ है the pressure ratio, pressure ratio is 6.25 दियाओ है and the maximum temperature, maximum temperature 800 degree centigrade दियाओ है तो पूछ रहा है, find the compression work per kg of air, second में बोल रहा है the turbine work निकाल है per kg of air, उसके बाद third में पूछ रहा the heat supplied per kg of air and day में पूछ रहा cycle efficiency, चलिए 1 by 1 question को solve करन दियाओ को स्रिस करते हैं आप पिछले वीडियो को जाकर देखिए कि उसमें मैं ब्रेड़ान साइकल का देखिए सबसे पहले हम इस डियाग्राम को समझ लेते हैं यह open condition में ब्रेड़ान साइकल है इस case में PV डियाग्राम और TS डियाग्राम को अप्लॉट की है पिछले वीडियो को जाकर देखिए कि उसमें मैं ब्रेड़ान साइकल से रिलेंटेड़ चीज़ क्या बताया हूं हर कंसेप को आप अच्छे सा समझेए फिर 3 से 4 क्या है आइसाट्रोफिक एक्सपैंशन है और 4 से 1 है ऑस्तें पर सक हीट रिजेक्शन प्रोसस है ठीक है 2 से 3 में आपका हीट एडिशन हो रहा है 1 पर फोन में आपका हीट रिजेक्शन हो रहा है उसी के एक्कॉर्डिंग पर यह ट्येस डाइग्राम यहां पर प्लॉट किया गया तो यहां साइकल का मैक्सिमान टेंपरिचर सहां पर 3 पॉइंट पर 3 point पर maximum temperature पर चलिए portion में aslel निफशन में जो given है यह सब दाटा जो है given है इस data को हम noll down करदें question में द branding यह वो क्या बोल रहा है कि air at INLET is 27oc 명 at klle.0.1mp मतर्ब यहां अर्गITEय का INLET हो रहा है इस point का condition आपको दे रहा है One point का condition दे रहा है one point का condition i t1 isno 73 इसमें add कर दीजे तो यह आपका Kelvin में change हो जाएगा उसके बाद यह आपका यह pressure दिया हुआ pressure क्या दिया हो 0.1 Mpa pressure दिया हुआ है तो हम मैं आपको बताया था 1 1 Mpa 1 Mpa is equals to 1 1 Newton 1 Newton per mm mm square ठीक है is equals to 10 to the power 10 to the power 3 pascal यह Newton per meter इसको Newton per meter square में convert करेंगे और इसी को बोलेंगे 10 to the power 3 pascal इसी को बोलेंगे 10 to the power 3 pascal जो कि मैं कई बार आपको drive करेंगे दिखा चुका हूँ water cycle का भी numerical करवाया था तो उसमें भी दिखाया था तो यहां पर प्रेशरगे कंदिशन के 0.1 1 Mpa दिया हुआ है तो यहां पर 0.1 Mpa को 0.1 Mpa दिया हुआ है 0.1 Mpa अब इसको किस में किस में change करना है तो kpa में change करना है यह आपको kpa का unit है यह 10 to power 3 KPA है यह KPA में यूनिट है तो आप इसको क्या करेंगे 10 to power 3 से multiply किज़ेगा तो 100 KPA आप आ जाएगा जो की value यहाँ पे return है यहाँ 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 पे return है ठीक है तो यहाँ पे आपका P1 pressure पता चाले है फिर आरपी आरपी मतलब pressure ratio दिया क्या क्या बोल रहा है दब को प्रेशर रिशियो इस 6.25 प्रेशर रिशियो बोले तो प्रेशर रिशियो इसमें प्रेशर रिशियो जो है यह P2 by P1 है P2 by P1 का value दिया हुआ है यही आपका आरपी है जिसको हम लोग pressure ratio बोल रहे है ठीक है तो यहा सब्सक्राइब करें तो इसे अब है इसके बाद आपका बुल करें है तो इसले कि आपका केल विल्ली तो यह आखिक आप ये conversion समझ गयांगे, यूनिट का conversion मैं कैसा किया हूँ अच्छे से, चलिए आगे move on करते हैं, इस किसमें क्या हो, इस किसमें मैं आई ये चीज को already मैं आपको detail में discuss कर चुका हूँ तो यहां पर मैं जादा discuss नहीं करूंगा, सिपाप इतना जा लिए कि compressor को चलाने क हम को यहां से, उसका कुछ पाट हम compressor को provide कर देंगे, ताखि compressor का motor run करते हैं, ताख compressor smoothly run करते हैं, मतलब इस case में compressor को चलाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, work input देना पड़ेगा, यहां से work input देना पड़ेगा, और turbine आपका work output देगा, यह work output देगा, ता चलिए आगे move क यह बाले में कलते हैं, तो one set two process कौन सा है, देखि one set two process कौन सा है, isentropic process है, यह देखि one set two, one set two, one set two isentropic process है, इसके लिए हम लिखेंगे, t2 by t1 is equals to rp का power, मतलब t2 by t1 is equals to, यह होगा, t2 by t1 is equals to, p2 by p1 का power, गावा-1, t2 by t1 is equals to, p2 by p1, p1, p2 by p1 का power, p2 by p1 का power, gamma minus, gamma minus 1 upon gamma, और यह p2 by p1 ही तो आपका है, pressure ratio, मैं already आपको बताया है, यह p2 by p1 ही तो rp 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 है, ता इसा ट्रॉपिक के लिए हम लोगी, यह question already जानते हैं, पीशे लिए मैं t2 by t1 is equals to, r rp का power, gamma minus 1 upon gamma ले लिए हूँ, जाकि यहाँ पर आपका rp का value कितना दिया हूँ, 6.25 दिया हूँगा, 6.25, rp का कोई unit नहीं हूँगा, यह एक ratio है, तो यहाँ पर 6.25 को रे दिया हूँ, और यहाँ पर gamma का value, gamma क्या है, यहाँ पर air, air यूज कर रहा है, तो gamma का value यहाँ पर 1. 1.4 हम जूम कर लेंगे, कि air as a diatomic gas के लिए, gamma का value 1.4, यहाँ पर 1.4 हो गया, तो यहाँ तो value को निकालेंगे, तो 1.689 आएगा, यहाँ से फिर T1 का value मेरा given है, देखिए, T1 का value यहाँ पर given है, T1 आपको यहाँ पर given है, 300 degree से दिग्रे, तो T1 का value आपको यहाँ पर put कीजि temperature का work input is supposed to cp delta t, मैं already आपको बता दिया हूँ, कि cp delta t कैसा लिखेंगे work और आप लोगों को यह सब चीज, first law से connect करके मैं already बता दिया हूँ, तो मैं बार-बार एक ही चीज़े को discuss नहीं करेंगा, अगर आपको यह जानना है, कि यह चीज कैसा लिख रहा हूँ मैं, तो आप आप रिजियर्स वीडियो को अच्छा से दिखिए हर कंसक्क को समझेए, तो देखिए air के लिए cp का value जो होता है, air के लिए cp का value होता है, 1.005 यह value को आप याद रखिए, kilo zool पर केजी Kelvin, ठीक है, यह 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 cp का value पूट कर दिये, t2 का value आपको पता है, और t1 value हम यह already given है, t1 value देखिए, यह given है, तो यह value पूट करेंगे, आप यहाँ से सब कंप्रेशर का work, work input निकल जागा, मतलब यह इतना work आपको चाहिए, इतना work आपको चाहिए, इतना work आपको चाहिए, कंप्रेशर को चलाने के लिए, इतना work आपको देना पड़ेगा, इतना work हो जाएगा, उसके बाद next question के तरह move on करते है, 3-4 process आपका क्या है, 3-4 आपका isentropic process है, मतलब 3-4 process देखिए, यह 3-4 आपका क्या है, isentropic, मतलब entropy आपका constant है, इसके इसमें entropy constant है, तो उसके इसमें हम क्या करेंगे, फिर से हमी entropy constant है, तो वहाँ साथ फिर से लगाईगे इसमें entropy के लिए जो equation होता है, फिर T3 upon T3 upon T4, T3 upon T4 is equals to P3 upon P3 upon P4, P3 upon P4 का power यह होगा, गामा माइनस 1 upon गामा, गामा माइनस 1 upon गामा होगा, ठीक है, आप देखिए, यहां P3 आप P4, तक पी सिर देखिए, डाइगराम में देखिए, P3 is equals to, P3 is equals to क्या है, P3 is equals to P2 है, P3 is equals to P2 है, और P4 is equals to P1 है, यहां पे, तिखिए, यही का होगा प connectivity करदिय Peach czyli P2 पूट कर दे के यह देखिए, यह constant pressure process है, यह वह ला constant pressure process है, और यह भी आपका constant pressure process है, मैं आपको समझा रहा हो बारवर, आपको आपको यहां समझ हार हूँ, कर दूंगा बार में तो यहां पर यहां पर जए पर के जगह पर फिर से पुट कर दूंगा और पीफूर के जगह पे पूट कर दूँगा, फिर से equation मेरा वही आजाएगा, मतलब P2 by P1 का पावर, गामा माइनस वन अपावर, जो की, आरपी का पावर गामा माइनस 1 हो जाएगा ते इसको मैं लिख सकता हम, इसको मैं लिख सकता हूँ, P2 by P1 P2 by P1 P1 का power P2 by P1 का power gamma minus 1 upon gamma मैं यह लिखूंगा ठीक है तो यहां से आप फिर आरपी का value put कीजिए यह 6 to 5 आप गामा का value put कीजिए फिर यह value जब निकाल कल्कुलेटर ही निकाल लिए इतना जाएगा फिर आप आप यहां पर आप आलडरेडी इहां पर देखे टी चीफीर हेटर आप टीफर यहां से कीजिए कीरन आपके पर देकर लिए less Jedi वैंट आप마 सदोंगल टीछ के व ती पे मेरे अब पर और टी पारतिए लिए इतना वेल्य 1073 पुट किजिए 1073 की यह एक इवेल है उसके बाद आप कल्पिलेट करेंगे तो यहां से T4 आप कैतना निकल जाएगा फिर डबलू टर्वाइन आप निकालेंगे तो यहां पर फिर से डबलू टर्वाइन आप क्या लिखेंगे डबलू टर्वाइन निकिंगे C P C P Delt t Delt t क्या होगा ती फाइनल माइनस t इनिशियर तो यह आपका ठी फोर माइनस t3 इसको इसको ठी फोर प्री फोर माइनस t3 कर देजे तो वही आ यहां फिर से कल्कुलेट किया हो तो T4 माइनस छिन तरवाइन के मिला है अच्छार आपको मिल रहा है लेकिन चुकि ऐसना में देखे हैं तरवाइन में कंपूरिशका में तरवाइन के साफ में compressor couple है मतलब यह जितना work मिलेगा तो उससे कुछ work compressor use कर लेगा कितना work use करेगा यह तना work compressor ले लेगा remaining amount जो बचेगा वही इस plant का output होगा इस plant का output होगा जो remaining दबलू net यहां को क्या हो जाएगा डबलू net जब हम निकालेंगे तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा डबलू टरवाइन डबलू तरवाइन माइनस डव्लू कंप्रेश यह तना आपको करना पड़ेगा तो अब यहां पर फिर next step में करूँगा next step में देखिए जो आपका net work output देखिए यहां पर net work output यह पिसकली है क्या यह अपर w net है जो efficiency में generalize efficiency आपको बताया हूँ वो क्या बताया हूँ w net upon heat supply हीट supply हम दो निकाल देगे कि cycle का efficiency निकालना है तो आपकोशन क्या था इसमें पहला क्या था , आपका heat supply निकाल देखिए हीट supply हीट supply के लिए आपको लिखेंगे फिर से आपको लिखेंगे cp into delta t constant pressure पे है cp delta t लिखेंगे delta t क्या हो जागा p3 minus t2 इसको delta t को क्या लिखेंगे delta t को अब खिर से क्या लिखेंगे p3 minus p3 minus t2 इसको लिखेंगे p3 p3 minus t2 ठीक है तो वहीं चीज़ मैं इहां पे लिखाओ और t3 का value put किजिए t2 का value put किजिए cp into t3 minus t2 cp का value मालू में t3 का value मालू में और t2 का value हम लोग already निकाले हैं देखिए t2 का value हम लोग यहां पे find out किए t2 का value t2 का value यहां पे put किजिए उसके बाद आप इसको simplify करके आप का इतना आ जागा एडिशन ठीक है हीट इंपुट पर किजिए कितना हो गया 569.14 kg पर किजिए उसी तरह से आप cycle efficiency लिखेंगे तो efficiency क्या लिखेंगे इसको क्या लिखते है आपको w net w net w net आप लिखते है by heat q input q input जो होता है input जो होता है तो वही तो मैं आप लिखेंगे w net क्या हो जाएगा w turbine w turbine माइनस w compressor q input w turbine आप निकाल लिखें w turbine यह निकाले हैं और w compressor आप यह निकाले हैं तो उनों को घटा देजिए और उसके बाद q input आप यहां से पूट कर देजिए तो आपका फिर इसको बाद सिंप्लिफाई करें आपका इतना efficiency आ जाएगा चलिए i think आप इसको अच्छे दर समझ गया होगी इसको अच्छे दर समझ गया है तो चलिए कुछ competitive को exam में question आते हैं कुछ इस type के question आते है objective question मैं already जो यह question को discuss किया होगी काफी concept इसमें इसलिए हर point को अच्छे से understand कीजिए हर point को minutely understand कीजिए और इसको है ना conventionally रूप से एक बद समझ कर फिर से बनाने का कुछिस कीजिए फिर भी समझ नहीं आए हर concept को rewind कीजिए और समझ कर उस question को अच्छे से solve करिए कि इसने इसके बीस से बहुत सारे question आएंगे इस question देखते हैं जो का competitive exam में पूछे जाते हैं ठीक है तो जली रिखेंगे है कि यह question है competitive exam में पूछा हुआ है कि the efficiency of briton cycle depends on first में दिया हो compression ratio second में दिया हो pressure ratio third में दिया हो either compression ratio और pressure ratio and fourth में दिया हो both compression ratio and pressure ratio तो आप इसको समझेंगे इसमें देखिए इसमें आपका कौन सा होना चाहिए ठीक है तो आप इसको कैसे solve out करेंगे सबसे पहले आपको efficiency of briton cycle आप यह जाते efficiency of briton cycle बराबर 1-1 by rp का पावर gamma-1 तो आर्पी को आप कहा लिखते है rp बराबर आप लिखते p2 by p1 rp बराबर यहां पर कहा लिखेंगे rp बराबर p2 upon p2 upon p1 p2 upon p1 जो कि मैं लिखते हैं का पावर gamma-1 by gamma और यह चुकि यह p2 by p1 one set two चल रहा है तो one set two कौन सा process है one set two process है isentropic process है isentropic process है one set two isentropic process है तो isentropic process p2 by p1 का पावर gamma-1 by gamma is equals to t2 by p1 साहा है किया त Herrn कि लिखें के लिए यह k की इन्या था क्रोखो फिर चे सीया टरागाने कहीं है तो यही इस oralנ्ट्झा मक्था लोग्षेंक घा आधे रदेंगे मों स्रतए ने छी आपनों को mm छे स्जाक्व्क है तो पूम देसे निया चुलत मतके मतलत को प्रोषे यह seven set व को पावड ऑजना मतलब थी बहुन को कि घयर जाएगा केको पर मरी उल्स्यों कि निए मतलब इसको आप एक तरह से All लीख सकते है कि आरी में ग्या सुर्पावर गृमाओ करी तो たीविपिस अब हुल म्तलब जिल्टावड और योण्पोर चाहिकोन्पट्ससे छाल लीख चाहिके मतला आप इसको बोल रहा है कि यह compression ratio के भी equal हो जाएगा अगर यह हो जाएगा तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं इस score देखिए यह वला term इसके equal है यह वला term इसके equal है ठीक है और यह वला यहाँ पर मैं रिकालाओं यह किसके equal है compression ratio के equal है यह compression ratio के equal है ठीक है जो की आरती का पावर गावा माइनस वन हो गया था आप यह ब्रेटाउन साइकल का फिर efficiency क्या लिख देंगे ब्रेटाउन साइकल का फिर efficiency final efficiency इस तरह से लिख सकते हैं अब्रेटाउन is equals to 1 minus 1 by R3 का पावर गामा माइनस वन मतलव प्रेटाउन साइकल किसे इंटर लिंक है compression ratio से इंटर लिंक है और pressure ratio से भी यहां पर हर इक्वेशन को लिख कर आपको समझाया हूं तो मतलब यह दुनों दूसरे से लिंक है तो मतलब सकतलि की मैं यहां पर आपको लिख कर दिखाया हूं यहां पर आपको करके दिखाया हूं कर आपको लिखेशं क मैं रिए इस इसonne psychiatrist यूज करना पड़ा देन आप इसको सिंप्लिफाइब करके फिर आप इस फॉर्म में लाए इस फॉर्म में लाए तब आपको पता चला कि अप्रेटान साइकल दोनों पर डिपेंड करेगा चलिए यह समझ गए आप नेक्स्ट कुश्चन के तरफ मुप करते हैं यहां पर दे करेंड मत्ता टेम कंपरेशन देशियो दा इफिशेंची ओफ यूफ ड्रीटां साइकल इज इफिशेंची ओफ और र्टो साइकल मतलब यह में दिया लेस देम होगा एकौल टूगा ग्रेंटर दान होगा यह नम प्लीचन होगा तो आप इसमें देखिए सबसे पहले आप efficiency of Brayton cycle जो जामते हैं Brayton cycle का efficiency जानते है 1-1 by rp rp का power rp का power gamma minus gamma minus 1 upon gamma इसी को तो आप substitute करके यहाँ पे एक और efficiency निकले minus 1 minus 1 by rp का power gamma minus 1 तो इसको आप एक तरीका सा और निख सकते 1-1 by rc rc मतलब कमपेशन रहे हैं gamma minus 1 upon gamma यह और उसी तरह से efficiency of auto cycle अप क्या जानते efficiency of auto cycle efficiency of auto cycle अप क्या जानते efficiency देखिए efficiency of auto cycle मैं लिख कर देखा रहा हूँ आपको efficiency of auto cycle auto cycle का भी आप क्या जानते हैं 1 minus 1 by rc का power gamma minus 1 upon gamma तो यहाँ देखिए यह दोनों term यह वला term और यह वला term दोनों equal हो गया मतलब आगर आप compression ratio का value fix कर देंगे दोनों के लिए तो दोनों का efficiency equal हो जाएगा यह दोनों यह दोनों term आपस में equal हो जाएगा मतलब इस case में आपका आ जाएगा efficiency of auto cycle is equals to efficiency of britain cycle देखिए कितना important relation है मैं आपको निकार के दिखा रहा हूँ हर चीज़ को simplify करके मैं हर concept का use करके आपको दिखा रहा हूँ तो इसलिए for the same compression ratio efficiency of britain cycle is equal to is equal to efficiency of auto cycle मतलब इसका answer हो जाएगा ba e यह वला answer हो जाएगा यह वला answer हो जाएगा यह वला answer आपको हो जाएगा यह वला answer हो जाएगा क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, तो I think आप इस चीज को काफी अच्छे से समझेंगे, हर कंसेप्ट को काफी माइनुटली समझेंगे, यह बहुत बहुत अच्छे से कंपटेटिव एक्जाम में इस तरह का कुश्यन होता है, जो हाई लेवल का ए कंसेप्ट को काफी डिपली समझेंगे, और हर क्वाइन को बढ़िये तरीके से अंडर्स्टैंड कीए, तभी आप हर बढ़िया से बढ़िया सवाल को कर पाओगे, ठीका, I hope आप लोगो हर क्वाइन अच्छे से समझ में आया होगा, वीडियो को स्टार्ट चलेके अम तक स समझें, हर क्वाइन को अच्छे से अंडर्स्टैंड करें, हर कंसेप्ट को अच्छे से अंडर्स्टैंड करें, वीडियो को लाइक से सब्स्राइब करना ना बुलें, तब तक के लिए थैंक यू, थैंक यू सो मच